तो चलिए हम लोग अपने नजरिये का महत्तु एक कहानी से समझते हैं एक आदमी मेले में गुबारे बेच कर गुजरवसर करता था उसके पास लाल, नीले, पीले, हरे और इसके अलावा कई रंगों के गुबारे थे जब उसकी विक्री कम होने लगती तो वो हिलियम गेस से वरा एक गुबारा हवा में उड़ा देता बच्चे जब उस उड़ते गुबारे को देखते तो वैसा ही गुबारा पाने के लिए आतुर हो उड़ते वे उसके पास गुबारे खरिदने के लिए पहुँच जाते और उस आदमी की विक्री फिर बढ़ने लगती उस आदमी की विक्री जब भी घटती वो उसे बढ़ाने के लिए गुबारे उड़ाने का ही तरीका अपनाता एक दिन गुबारे वाले को मैसुस हुआ कि कोई उसके जाकेट को खीच रहा है उसने पलट कर देखा तो वहां एक बच्चा खड़ा बच्चे ने उससे पूछा अगर आप हवा में किसी काले गुबारे को छोड़े तो क्या वो भी उड़ेगा बच्चे के इस सवाल ने गुबारे वाले के मन को छो लिया बच्चे की और मूड कर उसने जवाब दिया बेटे गुबारा अपने रंग की वज़े से नहीं बलकि उसके अंदर भरी चीज की वज़े से उड़ता है हमारी जिन्दगी में भी यही उसूल लागू होता है एहम चीज हमारी अंदरूनी सक्सियत है हमारी अंदरूनी सक्सियत की वज़े से हमारा जो नजरिया बनता है वही हमें उपर उठाता है हर्वर्ड वी स्विद्याले के विलियम्स जैम्स का कहना है हमारी पीड़ी की सबसे बड़ी खोज यह है कि इंसान अपना नजरिया बदल कर अपनी जिन्दगी को बहतर बना सकता है